बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ बहुत ही ज़बरदस्त सा मार्बल केक की रेसिपी शेयर करूंगी, जो हम विदाउट ओवन बनाएंगे। इसके लिए मैंने इंग्रेडिएंट्स निकाल लिए हैं, जिसमें यहाँ पे मेरे पास है डेढ़ कप मैदा, एक कप दूध, एक चौथाई कप यहाँ पे मेरे पास ऑयल है, एक कप चीनी है, वन टीस्पून यहाँ पे हम वैनिला एसेंस यूज़ करेंगे, वन टीस्पून बेकिंग पाउडर और टू टेबल स्पून हम इसमें कोको पाउडर ऐड करेंगे। यहाँ पे मेरे पास मेजरिंग कप्स हैं, ये मैंने सब इसको इन स्पून से मेजर करके निकाल लिया है। सबसे पहले हम बाउल में चीनी ऐड करके इसमें एक चौथाई कप हम ऑयल ऐड करके इसको बीट कर लेंगे। बस एक दो मिनट के लिए हमें इसको बीट करना है कि ये जो है चीनी और ऑयल जो है अच्छे से मिक्स हो जाए। उसके बाद हम इसमें दूध ऐड करेंगे। ये देखें, मैंने इसमें ऑयल ऐड करके हम इसको बस एक दो मिनट के लिए बीट कर रहे हैं। अब मैं इस स्टेज पे इसमें दूध ऐड कर दूँगी और इसको भी हम अगेन अच्छे से बीट कर लेंगे कि चीनी, ऑयल और दूध अच्छे से आपस में मिक्स हो जाएं। जो लोग मेरी वीडियो फर्स्ट टाइम वॉच कर रहे हैं वो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरे आने वाली हर न्यू वीडियोस आप लोगों को बआसानी मिल जाएं। ये देखिए अच्छे से मिक्स हो चुका है, बिल्कुल भी इसमें लम्स नहीं है। अभी इस स्टेज पे मैं इसमें वन टीस्पून वैनिला एसेंस ऐड कर दूँगी और अगेन हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। उसके बाद हम इसमें मेजरिंग करके डेढ़ कप के करीब हम इसमें मैदा ऐड कर देंगे। ये एक कप और ये डेढ़ कप ये हमने इसमें ऐड कर दिया है। इसी के साथ मैं इसमें one teaspoon baking powder add कर रही हूँ और अगेन हम इसको हैंड बीटर की मदद से अच्छे से बीट कर लेंगे। आप लोग भी इसको बनाइएगा मेरी रेसिपी से, बहुत ही ज़बरदस्त बनता है विदाउट ओवन और विदाउट एग के ये केक। ये देखिए अच्छे से मिक्स हो चुका है, बिल्कुल भी इसमें लम्स नहीं है। अब हम इस बैटर को दो हिस्सों में डिवाइड कर देंगे ताकि हम एक बैटर में कोको पाउडर ऐड कर सकें। ये देखिए मैंने दो अलग-अलग बाउल में इसको डिवाइड कर दिया है। अब मैं टू टेबल स्पून इसमें कोको पाउडर ऐड करके इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए मैंने टू टेबल स्पून इसमें कोको पाउडर ऐड कर दिया है। अब मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। जब तक हम इसका बैटर रेडी कर रहे हैं, मैंने भगोने को आधे घंटे के लिए मीडियम फ्लेम पे ढक के रखा हुआ है ताकि वो अच्छे से प्री हीट हो जाए। ये देखिए मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है।
अब बेकिंग पैन लेंगे और उसमें इस मिक्सचर को ऐड कर देंगे। यहाँ पे मैंने बेकिंग पैन लिया है जिसको अच्छे से मैंने ऑयल से ग्रीस कर लिया है और इसमें ऊपर पेपर ऐड कर दिया है। अब यहाँ पे मैंने जो सादा वाला मिक्सचर था पहले हम वो ऐड करेंगे थोड़ा सा, और इसी के साथ मैं ऊपर से कोको पाउडर वाला मिक्सचर ऐड कर दूँगी। और इस प्रोसीजर को हम इसी तरीके से कंटिन्यू करते रहेंगे जब तक कि हमारे दोनों बैटर ख़त्म नहीं हो जाते। अगेन हम प्लेन बैटर इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा और ऊपर से अगेन हम कोको पाउडर वाला बैटर भी ऐड करेंगे। ये देखिए इसका लुक कितना ज़बरदस्त बन रहा है। आप लोग भी बिल्कुल इसी मेथड से ट्राई कीजिएगा, मुझे यकीन है बहुत ही ज़बरदस्त बनेगा आप लोगों का केक भी। और मुझे ज़रूर बताइएगा, फीडबैक ज़रूर दीजिएगा कि आप लोगों को मेरी रेसिपीज़ कैसी लग रही हैं। ये देखिए इसी तरीके से मैं अगेन वन बाय वन पहले प्लेन बैटर ऐड कर रही हूँ और जैसे जैसे हम लास्ट तक आएंगे वैसे वैसे हम थोड़ा थोड़ा बैटर हम इसको कम कम ऐड करेंगे। जैसे हम शुरू में ज़्यादा प्लेन बैटर ऐड कर रहे थे और ज़्यादा ही कोको बैटर ऐड कर रहे थे, इसी तरीके से आहिस्ता आहिस्ता हम कम कम क्वांटिटी में इसको ऐड करना शुरू कर देंगे ताकि बहुत ही ज़बरदस्त सा इसमें शेप आ जाए। ये देखें कितना लुक इसका ज़बरदस्त लग रहा है। लास्ट में मैं अगेन इसमें कोको पाउडर वाला बैटर भी ऐड कर दूंगी। और अगेन हम इसमें ऊपर प्लेन बैटर थोड़ा सा रह गया है वो मैं इसमें ऐड कर दूंगी। अगर अब आप चाहें तो इसको इसी तरीके से भी बेक कर सकते हैं, वरना जिस तरीके से मैं इसको इस स्टिक से शेप दे रही हूँ, डिज़ाइन बना रही हूँ, आप इस तरीके से भी कर सकते हैं। ये आपके अपने ऊपर है, आपको जिस डिज़ाइन का बनाना हो आप वैसे बना सकते हैं जो आपको इजी और सिंपल लगता है। ये देखें मैंने इसको इस तरीके से मैंने डिज़ाइन कर दिया है। पैन भी हमारा जो है अच्छे से प्री हीट हो चुका है। ये देखिए कितना ज़बरदस्त मैंने डिज़ाइन बनाया है माशाल्लाह से। अब मैं इसको 40 मिनट्स के लिए बेक कर लूँगी। पैन हमारा ऑलरेडी प्री हीट हो चुका है। ये देखिए मैंने आपको दिखाया था कि पैन मैंने प्री हीट कर लिया है, मैंने उसमें ऐड कर दिया है। मैं इसको 40 मिनट के लिए बेक करूँगी। ये देखें 40 मिनट्स हो चुके हैं, मैं इसको चेक कर लूँगी। ये देखें कितना ज़बरदस्त हमारा मार्बल केक रेडी हो चुका है। मैं इसको निकाल लूँगी। अब हम इसको ठंडा करके कट करेंगे। केक को बार बार कवर हटा के मत चेक कीजिएगा, पूरे परफेक्ट टाइम पे 40 मिनट्स में ही चेक कीजिएगा तो बहुत ही ज़बरदस्त और परफेक्ट केक बनता है। ये देखिए कितना ज़बरदस्त लग रहा है। मैंने इसके छोटे छोटे पीस में कट कर लिए हैं। बहुत ही ज़बरदस्त और सॉफ्ट सा केक बना है। आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे अपना फीडबैक लाजमी दीजिएगा। और मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। तो मुझे दीजिए इजाज़त, इंशाल्लाह जल्द मिलते हैं हम अपनी नई रेसिपीज़ और नई वीडियोज़ के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।